प्रधान मंत्री मात्र वंदना योजना के तहत पूर में पहला बच्चा होने पर सरकार के और से 5000 रुपए की धनाशी दी जाती थी लेकिन अब खुशी के बात यह है कि दूसरी संतान बेटी होने पर भी इस योजना के तहत 6000 रुपए की राशी प्रोसाहन के रूप में दी यह जानकारी अपर मोखेच के साथकारी डॉक्टर पी के शर्मा ने दी है यह है किया गया है तो इसमें योजना में जो अगर पहला बच्चा जब भी किसी के पैदा होता है पहला बच्चा अगर कोई भी लड़का है या लड़की है तो गर्भा वस्था के जो पहली प्रिग्नेसी में गर्भा वस्था से लेकर के और डिलीवरी के 2-70 दिन बात तक जो है ये फॉर्म भरा जा सकता है और इसमें पांच जार रुपए दो किस्तों में पहले बच्चा होने पर दिया जाता है इसके अलावा अगर दूसरी कन्या होती है दूसरी दूसरा बच्चा लड़की है किसी के हो रही है दूसरा बच्चा तो वो सबी भी जो है इसके पाद त्रिलावारती हैं और उनको 6,000 रुपए एक मुस्ट जो है कन्या होने के बाद फॉर्म भरा जाता है और जब बालका हो हो या लड़की हो और जो दूसरा बच्चा है चूंकि इसमें कंडिसन यह है कि वो लड़का होने पर नहीं मिलती दूसरे बच्चे में और केवल लड़की होने पर ही अगर दूसरा बच्चा लड़की है तभी वो धन्रास मिलती है तो जन्म के बाद ही यह पता चलेगा कि य कि है लड़का है इसलिए जम के बाद ही ये छह जार रुपए एक मुष्ट में ये भरा जाता है और इसके लिए कि सभी जगह हमारी जो आसा हैं वो इसका फॉर्म भरती है और जो इतने भी लाभारती हैं इसके वो अपने छेत्र की आसां से या अपने छेत्र के पीएसी पर जा करके अपने वहां के जो मानक हैं उसमें मैं बता दूं आपको कि महिलाएं जिनकी कुल वारसिकाय आठ लाग रुपए परत्वर्थ से कम हो ऐसी महिलाएं वो सभी लाभारती हैं मन्रेगा जॉब कार धारक कोई भी महिला हो महिला किसान जो किसान संबान निद लाभारती हो ईसरम कार धारक महिलाएं हो कोई भी आईस्वान भारत के लाभारती हो जो प्रियानमंत्री जनराग योजना का लाभारती है वो ऐसी महिलाएं बीपियल रासन कार धारक जो भी म इसके अत्रिक जो हमारी गर्वारती जो अंगनवारी वरकर हैं और हमारी आंगनवारी साह का हैं आसा हैं ये सबी इसकी पात्र लाबारती है। लिकिन ऐसा नहीं है कि केवली विस्यस अभ्यान में ही फॉर्म भर सकते हैं लोग फॉर्म कभी भी भर सकते हैं बाद में भी भर सकते हैं लेकिन विस्यस अभ्यान चला करके फॉर्म भरवाए जा रहे हैं तो सबी से अनुरूज है कि विस्यस अभ्यान का लाब लेकर के अपन झाल